Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं बेल्ट ब्लाउज की स्टीचिंग करना बताऊंगी। इसकी कटिंग मैं पहले ही कर चुकी हूँ, अगर आपको देखना है तो उसका लिंक मैं आपको आई बटन पर दे दूँगी। तो देखिए, फ्रंट पार्ट में बेल्ट ब्लाउज में दो पार्ट होता है, नीचे का बेल्ट और एक ऊपर का पार्ट। तो इस तरीके से देखिए, इसमें मैं टक्स का भी निशान लगा ली हूँ। कटिंग वाले video में ही मैं टक्स का निशान लगाना बताई हूँ। तो इसकी स्टीचिंग कैसे करना है, सबसे पहले हम अस्तर वाला जो कपड़ा है उसको हम बीच से कट करके दो पार्ट कर लेंगे, दोनों साइड वाला अलग अलग कर लेंगे। उसके बाद से हम इसको मेन कपड़े पर अटैच करेंगे। तो जो बाकी एक्स्ट्रा पीस है उसको मैं साइड में कर दे रही हूँ और एक फ्रंट पार्ट का अस्तर वाला पीस और एक मेन कपड़ा जो है उसका पीस लेकर के दोनों को पहले मैं एक साथ अटैच करूँगी। तो उससे पहले देखिए, एक साइड मैं टक्स का निशान लगाई हूँ। उस टक्स के निशान को पहले चौक से डार्क कर लेना है और डार्क करने के बाद इस तरीके से दूसरे वाले पार्ट को रखना है। उसके ऊपर हम दोनों सीधा वाला साइड देखते हुए रख लेंगे। दोनों का नेक जो है एक साइड होना चाहिए और आर्म होल जो कटिंग हुआ है दोनों एक साइड होना चाहिए। इस तरीके से रखते हुए ऊपर से हम दबा लेंगे तो ये निशान दूसरे वाले पार्ट पर बन जाएगा। उसके बाद से उस निशान को हम डार्क कर लेंगे। डार्क करने के बाद हम स्टिचिंग करेंगे। तो देखिए, इस तरीके से मैं डार्क कर ली हूँ। उसके बाद से देखिए, नीचे हम दोनों साइड हाफ हाफ इंच का निशान लगाएंगे और निशान लगाने के बाद इस तरीके से हम स्केल की सहायता से उस निशान को ऐसे ऊपर उसी निशान तक मिलाना है, लेकिन नीचे से जो हाफ इंच एक्स्ट्रा निशान लगा है उस निशान को ऊपर ले जाना है, कोने तक मिला लेना है। तो इस तरीके से चारों टक्स में हम कर लेंगे। उसके बाद से मेन कपड़े के ऊपर इस तरीके से रखना है। जो मेन कपड़ा है उसका उल्टा वाला साइड ऊपर होना चाहिए। उल्टा वाले साइड की तरफ हम अस्तर वाले कपड़े को रखेंगे और चारों साइड से सिलाई लगा करके दोनों को एक साथ अटैच कर लेंगे। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ दोनों कपड़ों को बराबर में मिलाते जाना है और फिनिशिंग के साथ हम सिलाई लगा करके दोनों को एक साथ अटैच कर लेंगे। हाथ से बराबर करते हुए फिर सिलाई लगाना है ताकि बीच में कहीं सिकुड़ा ना आए। तो इस तरीके से मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब इसी तरीके से हम दूसरे वाले पार्ट पर भी हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए, इसका भी जो मेन कपड़ा है उसको हम उल्टा रखेंगे, यानी उल्टा वाले साइड की तरफ हम अस्तर वाले कपड़े को रखेंगे और अच्छे से कपड़े को बराबर में मिलाते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। चारों साइड से सिलाई लगाना है अच्छे से फिनिशिंग के साथ। उसके बाद से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग करके निकाल देना है। मेन कपड़ा जो एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको कटिंग करना है। कटिंग करने के बाद अब हम इसमें टक्स का सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से देखिए, जैसे मैं निशान लगाना बताई हूँ सेम उसी तरीके से टक्स का सिलाई लगाते हैं। स्टार्टिंग में और लास्ट में जब हम टक्स का सिलाई लगाते हैं तो सिलाई को डबल कर लेते हैं ताकि सिलाई बाद में खुले नहीं। तो स्टार्टिंग में भी डबल कर लेना है और लास्ट में भी डबल कर लेना है। तो इसी तरीके से चारों टक्स का सिलाई लगा लेना है। देखिए, यहाँ लास्ट में भी सिलाई को डबल करना है ताकि सिलाई खुले नहीं। तो ये ब्लाउज़ का जो ऊपर वाला पार्ट है ये रेडी हो गया है। अब हम नीचे का बेल्ट तैयार करेंगे। देखिए, ये जो दूसरा वाला पार्ट है इसको भी हम कट करके और फिर टक्स का सिलाई लगा लेंगे।
यहाँ मैं मेन कपड़ा कट कर ले रही हूँ जो एक्स्ट्रा था, और यहाँ मैं सिलाई लगा रही हूँ टक्स वाला। तो यहाँ मैं सिर्फ एक टक्स में मैं दोनों साइड का मैं निशान लगाई थी और बाकी टक्स का सिलाई मैं इसी तरीके से लगा ले रही हूँ। अगर आपसे सिलाई नहीं लग पा रहा है तो आप पहले निशान को बना लीजिएगा दोनों साइड से, फिर आप सिलाई लगाइएगा। तो दोनों पार्ट मेरा रेडी हो गया है। अब इसमें नीचे बेल्ट अटैच करना है, तो पहले बेल्ट को मेन कपड़े से अटैच करना होगा, उसके बाद से हम ब्लाउज में अटैच करेंगे। तो देखिए मेन कपड़ा जो है इसमें हम सीधा वाला साइड ऊपर रखेंगे, ठीक है, और दोनों को इस तरीके से रखना है। दोनों चौड़ा वाला साइड एक साइड होना चाहिए, यानी कि एक पास होना चाहिए और सीधा होना चाहिए। और सीधा करके उसके ऊपर हम अस्तर वाले कपड़े को रखेंगे। ऊपर का पार्ट जब मैं अटैच की हूँ तो उसमें मेन कपड़ा को मैं उल्टा रखी थी क्योंकि उसमें पलटना नहीं था। ये बेल्ट वाला जो पार्ट है इसको मैं पलटूंगी, तो इसका जो नीचे का पार्ट है यानी कि मेन कपड़ा उसको सीधा रखना है और उसके ऊपर अस्तर वाले कपड़े को रखना है। और इसमें ये भी ध्यान देना है कि जो देखिए इस तरीके से दोनों जो चौड़ा वाला साइड है दोनों एक साइड होना चाहिए, यानी कि एक साथ होना चाहिए। उसके बाद से नीचे हम हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेंगे, यानी कि मेन कपड़े को और अस्तर वाले कपड़े को अटैच कर लेंगे। अटैच करने के बाद देखिए अब हम अस्तर को दूसरे वाले साइड पलट करके और एक सिलाई हम अस्तर के ऊपर लगा लेंगे। तो इसी तरीके से दोनों पार्ट्स में सिलाई लगा लेना है। उसके बाद से देखिए अस्तर वाले कपड़े को हम पूरा ही उल्टा वाले साइड की तरफ हम पलट लेंगे और उसके बाद से तीन साइड जो बचा था तीनों साइड में सिलाई लगा करके दोनों को एक साथ अटैच कर लेना है। दोनों पार्ट में हम सेम उसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इसमें भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है, मेन कपड़ा जो एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको कटिंग करके निकाल देना है। अच्छे से फिनिशिंग के साथ कटिंग करना है। दोनों पार्ट में हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब हम इसको ब्लाउज में अटैच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम ब्लाउज़ का ऊपर वाला पार्ट लेंगे और जो इसका चौड़ा वाला पार्ट है बेल्ट का, जिधर हम हुक पट्टी और आई पट्टी अटैच करते हैं उस साइड की तरफ रखना है। और रखने के बाद देखिए इस तरीके से हम रखेंगे और जो टक्स वाला कपड़ा है उसको हम किसी भी एक साइड की तरफ हम मोड़ लेंगे, थोड़ा सा फोल्ड करेंगे अंदर के साइड और फिर किसी भी एक साइड की तरफ उसको फोल्ड करके फिर सिलाई लगाना है। देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और बेल्ट को ऊपर रखना है, दोनों सीधा वाला साइड एक साइड होना चाहिए और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए यहाँ से मैं सिलाई लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। जो टक्स वाला कपड़ा था उसको मैं फोल्ड करके और एक साइड में कर ली हूँ और उसके बाद से देखिए इस तरीके से अच्छे से दोनों कपड़ों को बराबर में मिलाते हुए फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाने के बाद देखिए सामने के साइड से जो एक्स्ट्रा धागा या कपड़ा दिख रहा है उसको कट कर लेंगे और लास्ट में जो बेल्ट वाला कपड़ा एक्स्ट्रा दिख रहा था उसको भी कट कर लेना है। तो सेम उसी तरीके से हम दूसरे वाले पार्ट को भी बेल्ट जोड़ करके तैयार कर लेंगे। यह मैं दोनों पार्ट में तैयार कर ली हूँ। अब इसमें हुक पट्टी और आई पट्टी और गले पट्टी को लगाना है। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ आई पट्टी लगा रही हूँ, यानी कि चौड़ा वाला पट्टी। तो मैं मेन कपड़ा और अस्तर वाला कपड़ा दोनों ही मैं एक साथ अटैच कर ली हूँ आई पट्टी के लिए। और इस तरीके से ब्लाउज वाले पार्ट को मैं उल्टा रखी हूँ और उसके ऊपर मैं आई पट्टी को आई पट्टी को भी मैं उल्टा ही रखी हूँ, यानी कि दोनों उल्टा वाला पार्ट ऊपर है। और सिलाई लगा लेने के बाद अब हम इसको बीच सेंटर से फोल्ड करके और सीधा वाले साइड की तरफ हम पलट लेंगे। इस तरीके से देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ।
ऐसे पहले किनारे से फोल्ड करना है और फिर बीच सेंटर से फोल्ड करके सीधा वाले साइड की तरफ पलट लेना है। पलटने के बाद यहाँ हम सिलाई लगाएंगे। तो नीचे से मैं सिलाई लगाना स्टार्ट कर रही हूँ। अच्छे से फिनिशिंग के साथ यहाँ सिलाई लगाना है। यहाँ मैं सिलाई को डबल कर लूँगी। डबल सिलाई करने से फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इस तरीके से सिलाई डबल कर लेना है। एक सिलाई करने के बाद थोड़ा सा गैप दे करके दूसरा वाला सिलाई लगा लेना है। तो ये मेरा आई पट्टी तैयार हो गया है। अब दूसरे वाले साइड हुक पट्टी को अटैच करना है। तो उसके लिए मैं पतला पट्टी मैं कट की हूँ और ये पट्टी सिर्फ अस्तर वाले कपड़े से मैं कट की हूँ। इसको पूरा ही अंदर के साइड यानी उल्टा वाले साइड की तरफ पलटना होता है। तो इस तरीके से मैं सीधा वाले साइड की तरफ रख करके सिलाई लगाई हूँ। फिर अस्तर को पलट करके एक सिलाई मैं अस्तर के ऊपर लगा ली हूँ फिनिशिंग के लिए। फिर अस्तर वाले कपड़े को पूरा ही उल्टा वाले साइड की तरफ पलट लेना है और किनारे से फोल्ड करते हुए इस तरीके से सिलाई लगा लेना है। अच्छे से फिनिशिंग के साथ फोल्ड करना है कपड़े को एक बराबर और सिलाई लगा करके इसको भी अटैच कर लेना है। तो यहाँ हुक पट्टी और आई पट्टी मैं अटैच कर ली हूँ। अब गले पट्टी को मैं अटैच करूँगी। तो उसके लिए मैं उरेब पट्टी की मैं कटिंग की हूँ और उसकी चौड़ाई मैं 1.5 इंच रखी हूँ। पट्टी को मैं बीच सेंटर से फोल्ड करके यानी डबल लेयर में फोल्ड करके मैं यहाँ अटैच कर रही हूँ। नेक के पास गले पट्टी को अंदर के साइड थोड़ा सा फोल्ड करना है फिनिशिंग के लिए। उसके बाद से जो भी एक्स्ट्रा धागा या कपड़ा है उसको कट करके, और आप चाहे तो यहाँ पाइपिंग भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ अस्तर वाला कपड़ा लगाई हूँ तो मैं पाइपिंग नहीं बना रही हूँ। इसको पूरा ही अंदर के साइड में फोल्ड करके और सिलाई लगा ले रही हूँ। बाद में मैं तुरपाई करके इस सिलाई को मैं खोल दूँगी। अगर आप मेन कपड़े का पट्टी अगर कट कर रहे हैं तो आप यहाँ पाइपिंग भी बना सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं दूसरे वाले साइड में मैं गले पट्टी को अटैच करूँगी। तो यहाँ मैं नेक के पास से स्टार्ट कर रही हूँ। तो मैं पहले ही पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड कर ली हूँ फिनिशिंग के लिए। फिर उसको दो लेयर में फोल्ड करके यानी डबल में फोल्ड करके मैं यहाँ पूरे नेक में सिलाई लगा रही हूँ। अच्छे से राउंड में घुमाते हुए नेक पर सिलाई लगाना है और सिलाई लगाने के बाद इसको भी हम पूरा अंदर के साइड फोल्ड करके और सिलाई लगा लेंगे। बाद में तुरपाई करके और दोनों साइड के सिलाई को खोल लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैं फिनिशिंग के साथ फोल्ड करके और पूरे नेक में मैं सिलाई लगा ली हूँ। सिलाई लगाने के बाद देखिए ये बेल्ट ब्लाउज का फ्रंट पार्ट तैयार हो गया है। अब इसमें जो भी एक्स्ट्रा धागा या कपड़ा आपको दिख रहा होगा उसको कटिंग कर लेना है। इसकी बैक पार्ट की कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.